हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए गाजर की ऐसी रेसिपी लेकर आई जिसे आप लोग देखते ही बनाने का मन कर जाएगा। नहीं नहीं नहीं, मैं gajar ka halwa नहीं, gajar ki kheer की रेसिपी लेकर आई। तो चलो फ्रेंड्स, हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने गाजर को छील के अच्छे से साफ़ कर लिया था और उसे कद्दूकस करके रख लिया था। आप लोगों को मैं पास से दिखाती, मैंने कितने बड़े वाले साइज़ से कद्दूकस किया था। इससे हमारी गाजर की खीर बिल्कुल लच्छेदार बनके रेडी होगी। थोड़ा बड़े साइज़ में आप लोग इसे कद्दूकस कीजिएगा। यहाँ पर हम वन टेबल स्पून घी ऐड करेंगे और घी को हल्का सा थोड़ा सा गर्म होने के बाद में इसमें हम ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। आप लोग के पास में जो भी ड्राई फ्रूट हो वो आप लोग घी में थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। मैंने यहाँ पर बादाम को लिया, बादाम को हल्का सा गोल्डन फ्राई करूँगी और उसी में मैं चार से पाँच इलायची डाल दूँगी। फिर इलायची होने के होने के बाद में हमने जो गाजर को घस कर रखा था वो गाजर को इसमें डाल देंगे और एक सेकंड के लिए हम ऐसे ही इसे भूनेंगे। और एक सेकंड होने के बाद में मैं तीन से चार मिनट के लिए इसे कवर कर दूँगी। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ बिल्कुल लो करके रखा है, हाई हाई नहीं रखा है, वरना हमारी गाजर नीचे से लग जाएगा। और तीन से चार मिनट के बाद में मैं इसे मैं ढक्कन हटा के देखूँगी। गाजर हमारी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। हमें ज़्यादा इसे सॉफ्ट नहीं करना है, वरना हमारी लच्छेदार खीर बन के रेडी नहीं होगी। बिल्कुल ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। खीर में हम ऐड करेंगे अब दो कप यहाँ पर मैंने दूध लिया हूँ, बिल्कुल नॉर्मल दूध है ये, मैंने इसे बॉयल नहीं, कच्चा दूध ऐड किया है। टोटल मिला के मैंने यहाँ पर दो कप दूध ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम चार से पाँच मिनट होने तक के इसे बॉयल होने तक और इसमें मैं एक से दो चम्मच यहाँ पर शक्कर ऐड करूँगी। आप लोग शक्कर अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसमें मीठा कर सकते हैं। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप लोग एक एक से दो स्पून शक्कर और इसमें डाल सकते हैं। और शक्कर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पर लो करके रखा हुआ है। और मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ कंडेंस मिल्क का। अगर आप लोग अगर आप लोग के पास में नहीं तो आप लोग इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बिना भी आप लोगों की gajar ki kheer बनके यहाँ पर लच्छेदार gajar ki kheer बनके यहाँ पर रेडी हो जाएगी। मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे हम निकाल लेते हैं अब सर्विसिंग बॉल पे। और ये खीर बनके यहाँ पर रेडी हो चुकी है। बहुत अच्छी बनी है खीर, बिल्कुल लच्छेदार खीर बनी, जिस तरीके की हमें चाहिए था लच्छेदार खीर बनके रेडी हो गई है। आप लोग भी इसे अपनी फैमिली में ज़रूर बनाइए और इन्जॉय कीजिए। अगर आप लोगों को मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। और ठंडे का मौसम चल रहा है, गाजर बहुत ज़्यादा फ्रेश मिलती है, आप लोग भी अपने से घर में बनाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।